गाइस मैं आपको अगर पूछूँ कि पठान मुवी में सबसे ज़्यादा खतरलाक सबसे ज़्यादा गुजबं वाला सीन कौन सा था तो मैक्सिमम लोग ये बोलेंगे कि सलमान खान की एंट्री वो स्कार्फ वो दोनों मतलब जब स्क्रीन पे दाहारते हैं जिस तरह का जो माहुल जो क्रियेट होता है वहाँ पे वो वाला सीन सबको अच्छा लगा था और बोद दोनों की कनवर्सेशन दोनों का भाईचारा और ज़्यादा मज़ा आया था तो गाइस ये वाला सीन हमें फिर से ये 2023 में ही देखने को मिलने वाला है टाइगर 3 मूवी में जो कि स्पाय इन्युवर्स की एक और पाठ है और टाइगर सीरीज की तिसरी पाठ है तो इसमें सलमान खान हीरो बन कर आएंगे और सलमान खान जैसे वहाँ पे कैमियो किये थे यहाँ पे साहरु खन वे से कैमियो करेंगे और बो गला माहुल फिर से होगा इस चीश को हम बहुत पेले से जानते थे और पठान मुवी में भी इसको कंफरमेशन मतलब कर दिये दोनों अपनी कंवर्सेशन में कि बहुत बड़ी बड़ी मिसन में जाएंगे और पठान उसको मतलब उसको हेल्प करने के लिए लोटेंगे तो यह वाला सिन तो जरूड होगा वहाँ पे और टाइगर थी के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें इम्रान हस्मिन विलेन होने वाले है तो और ज्यादा खतरनाक होने वाला है मैं लिटरेली बोलता हूं इम्रान हस्मिन ऐसा बंदा है जो भी किरदार दो वो हिला के ही रग देता है और सलमान खान साहरु कान सबको सवारफुल है बठान मुवी खतम हो गया लेकिन जाना पराम खतम नहीं हुआ है बिलकुल यह सच है और बेसक इम्रान हस्मिन भी वैसा वाला किर्दर होगा मज़ा आएगा तो गईस हम बात करते हैं सहारुख खान की केमियो के बारे में जो कि इस वीडियो की मैन मुद्दा ह सहारुख खान अभी जवान की शुटिंग में ब्यास्त है जवान की शुटिंग अभी मार्च के प्राइन तक चलेगा और एप्रिल के मतलब एप्रिल के फर्स्ट विक से सहारुख खान शुटिंग करेंगे टाइगर 3 की यह केमियो करने वाले हैं उसकी शुटिंग वो करन यहां पर बोलकर के लेकिन यह जो शुटिंग होगा टाइगर 3 में जो उनकी जो मतलब केमियो वाला जो शुटिंग होगा यह बहुत गुप तरीके से होगा ताकि कोई भी ना देख पाएं क्योंकि यह बहुत बड़ा सर्प्राइज है जो कि टाइगर 3 में मिलने वाला है फि अच्छी बात है यार अच्छी बात है वाला महुल फिर से हमें देखने को मिलने वाला है यह आपटेट आपको अच्छी लगी होगी थैंक्स पर वाला थाई भी नाशन यह नच्छी नच्छी लगी आषटे कर दो